हिंदोस्तान एरोनाटिक्स लिमिटेड एरोस्पेस और डिफेंस सेक्टर में आतम निर्बर भारत के लिए लीडिंग मैनिफेक्ट्रार का रूल प्ले कर रहा है इस स्टेट और एर फ्रेमर के पास इंडियन आम्ड फोर्सेस को इंडिजनेस फाइटर जट्स, ट्रेनर्स और हेलिकॉप्टर्स डिलेवर करने के लिए बहुत सारे ओर्डर्स हैं यह एंडिनों से बहुत दूर है जब H.E.L. को एक प्रॉब्लम चाइल्ड माना जाता था और अब इंडियन आम्ड फोर्सेस की मॉडरनाइजेशन में एक लीडिंग मैनिफेक्ट्रार की तरह उभर कर सामने आया है कुछ लोग तो इस तथ्या से नराज होंगे के H.E.L. इंडियन आम्ड फोर्सेस की मॉडरनाइजेशन में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा पर कुछ लोग सवाल उठा सकते हैं कि क्या इस स्टेट और एंटरप्राइस को मोर एफिशेंट और वर्ल्ड के एरोस्प 23 की ओर्डर बुक के अकॉर्डिंग H.E.L. के पास 81,000 क्रोड से जादा के ओर्डर्स हैं फरबरी 2021 में डिफेंस मनिस्ट्री ने H.E.L. के साथ 83 तेजस माक 1A फाइटर जट्स के लिए लगबग 48,000 क्रोड का कॉंट्रेक्ट साइन किया था जिसमें से करीब 45,700 क्रोड के 73 तेजस माक 1A फाइटर जट्स और 10 तेजस माक 1A ट्रेनर्स के साथ डिजाइनिंग और डेवलेप्मेंट और इंफरस्ट्रक्चर के लिए 1200 क्रोड एलोकेट किये गए थे नवंबर 2023 में मिनिस्ट्री ओफ डिफेंस ने अडिशनल 97 माक 1A ने LCA की प्रिक्योर्मेंट के लिए एक्सेप्टेंस और निसेस्टी की अप्रूबल दी थी फरबरी 2021 में जब 83 LCA का कॉंट्रेक्ट साइन हुआ तो सभी एरक्राफ्ट को 2029 तक डिलिवर करने की अनॉंस्मेंट की गई थी HAL के पास तेजस के लिए तीन प्रड़क्शन लाइन्स हैं दो बैंगलॉर में और एक नासिक में नासिक वाली प्रड़क्शन लाइन की इनागरेशन लास्ट यर ही की गई थी इस फैसिलिटी में पहले सुखोई 30 की असेंबलिंग होती थी बट अभी इसको कनवर्ट करके तेजस के लिए तयार किया जाएगा और करिंटली इस प्रड़क्शन लाइन का सेटप अभी जारी है सो करिंटली हेल की 16 तेजस परियर के रेड से डिलिवर करने की कपैस्टी है बट हेल का नासिक असेंबली लाइन के फंक्शनल होने के बाद 2025-26 से हर साल 24 LCA तेजस डिलिवर करने का अबजेक्टिव है बट फेक्ट यह है कि साल 2022-23 में HAL ने सिरफ 22 एरक्राफ्ट्स और हेलिकॉप्टर्स ही पडियूस किये हैं जिसमें LCA तेजस, Dornier 228, Light Combat Helicopter और Light Utility Helicopters शामिल है LCA के Mark 1A variant में previous variant के comparison में कई तरह की advancements की जाएंगी जैसे radars, advanced avionics, sophisticated sensors, heavy composites और in-flight refueling system जैसी बहुत सारी advancements बट तेजस Mark 1A के service में आने के बाद उसकी reputation HAL दोरा production के time पर use किये गए quality standards के अधार पर बनेगी HAL के लिए तेजस में use होने वाले indigenous content की stringent requirements को पूरा करना भी एक challenge रहेगा जैसे minimum 50% indigenous content की requirements हैं बट उसको program के अंत तक 60% तक करने का plan है सो past records को देखते हुए LCA Mark 1A की 180 units की quality maintain रखते हुए time पर deliver करना HAL के लिए challenging task रहने वाला है इसके अलाबा 12 सुखोई 30s भी order पर हैं और 84 सुखोई की major upgradation के लिए भी HAL और IEF की discussions चल रही है इसके बाद trainer aircraft की बात करें तो October 2022 में Defense Ministry द्वारा HAL को 7000 crore value का contract दिया गया था जिसमें HAL HTT 40 basic trainer aircraft की 70 units deliver करेगा पूरे order को 2028 तक पूरा किया जाना है जिसमें HAL को सितंबर 2025 तक पहला trainer aircraft deliver करना है HAL का हर साल 20 trainers produce करने का objective है पर HAL के chairman CB Ananth Krishnan की मई 2023 की एक statement के according पहले 12 aircraft per year के हसाब से delivery होगी इसके बाद 16 aircraft और finally 20 trainers per year Defense Acquisition Council द्वारा total 106 HTT 40 basic trainer aircraft की procurement की approval दी जा चुकी है सो जब पहले 70 units के order की delivery स्टार्ट होगी तो इसके बाद pending 36 trainers का order भी HAL को मिलेगा HTT 40 trainers Air Force के लिए बहुत crucial है क्योंकि IAF के पास Swiss built PC7 basic trainers की around 75 units है बट Air Force को basic flight training, aerobatics, instrumental flying और close formation flights और कई तरह के रोल्स जैसे navigation और night flying training के लिए additional basic trainers की जुरूरत है वैसे तो HL के पास HT2 और HPT 32 trainer aircraft की designing और development का valuable experience है बट HTT 40 में बहुत सारी advancements हैं जैसे fully aerobatic tandem seat, air conditioned cockpit, modern avionics, hot refueling hot refueling मतलब running engine के दोरान aircraft को refuel करने की ability इसके बाद running change over मतलब running engine के time, crew change और zero zero ejection seat जैसे features इसके बाद बात करते हैं rotary wing मतलब choppers की HL दोरा produce किया गया advanced light helicopter धुरूफ Indian armed forces में पूरी तरह established हो चुका है इसके बाद ALH धुरूफ के latest MK3 और MK4 variants रुद्र और नए choppers जैसे light combat helicopter प्रचंड और light utility helicopters Currently HL के helicopter portfolio में 3 ton के LCH और 5 ton के ALH और LCH शामल है HL 13 ton के IMRH Indian multi-role helicopter पर भी काम कर रहा है IMRH का एक naval version भी होगा जिसको DBMRH deck based multi-role helicopter का नाम दिया गया है IMRH की Currently preliminary designing activities चल रही है HL इसके पहले phase की wind tunnel testing कर चुका है और wind tunnel testing का phase 2 under process है अभी तक 400 प्लस दुरूफ helicopters को produce किया जा चुका है जिसमें से 90 units रुद्र की है इस साल मार्च में Defense Ministry ने ALH MK3 की 34 units के लिए HAL के साथ contract sign किया था So advanced light helicopter 500 units की production को touch करने वाला है Light combat helicopters की बात करें तो HAL LCH की 15 units को already produce कर चुका है जिनमें 45% indigenous content है जो के series production में 55% तक increase होने की उमीद है इसके बाद 156 LCH प्रचंड का formal contract भी जल्द ही HAL expect कर रहा है जिसकी approval DSE द्वारा last year November में दी गई थी और 30 helicopters per year की planned production rate के accordingly इस order की delivery 5 साल तक complete होगी बर यह असान नहीं होने वाला क्योंकि LCH एक combat helicopter है और attack helicopter को required quality और quantity में produce करना एक challenging task है जिसको कुछ countries ही achieve कर पाई है So required specifications और performance को maintain रखते हुए HAL के लिए high production rate के साथ इन attack choppers को produce और deliver करना challenging रहने वाला है Light utility helicopters की around 180 units की requirement है बट क्योंकि यह 3 ton class के utility choppers इंडियन army और air force के चीता और चेतक helicopters को replace करेंगे सो जब इनकी production स्टार्ट होगी तो additional LUH का contract भी HAL receive कर सकता है बट अभी expected 180 units की approval भी DSE द्वारा pending है लास्ट यर फरबरी में प्राइम मिनिस्टर द्वारा इंडिया की largest helicopter factory Greenfield helicopter factory की inauguration की गई थी Initially इस factory में light utility helicopters की production स्टार्ट होगी इसके बाद light combat helicopters और Indian multi-role helicopters को भी यहां produce किया जाएगा Initially 30 helicopter per year के rate से manufacturing होगी जिसको बाद में orders के हिसाब से 60 और maximum 90 तक increase किया जा सकता है So यह fighter jets, trainer aircrafts और helicopters के current orders और HAL की production capacity की एक simple picture है अगर हम इंडिया के पुराने indigenous military aviation programs को देखें तो insufficient funding, low order volumes और advanced technology में access की कमी के कारण बहुत torturous history रही है पर अभी इन सब चीजों को काफी हद तक दूर किया गया है और government की strong support और large orders के कारण HAL की history में यह most opportunal movement है जहां उसके पास ना सिरफ domestically बट aerospace sector में internationally भी emerge होने के पूरे chances है इस decade के last तक हमारे पास इस बात का जवाब होगा कि क्या HAL इस अवसर का पूरा लाव उठाने में सक्षम था या फर उसने इस मौके को भी फिसर लें दिया झाल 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 झाल